Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS। तो चलिए अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा सेकंड ईयर Microbiology को। ओके, तो अब हम स्टार्ट करते हैं Microbiology को कहाँ से, फंजाई से। ओके, मतलब कि Microbiology ऑफ द फंजाई। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि फंजाई है उसको हम क्लासीफाई करते हैं। ओके, मतलब कि दो तरह से क्लासीफाई करते हैं। एक तो मॉर्फोलॉजिकली क्लासीफाई करते हैं, मतलब कि based on appearance of the fungi, और दूसरा होगा हमारा टेक्सोनॉमिकल, मतलब कि ऑन सेक्सुअल स्पोर प्रोडक्शन, मतलब कि फंजाई किस तरह के सेक्सुअल स्पोर्स प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती है उसके बेसिस पे हम क्लासीफाई करते हैं, उसे हम कहते हैं Taxonomical Classification. ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले morphological classification, it is based on the appearance of the fungi. तो देखिए मॉर्फोलॉजिकल जो क्लासिफिकेशन है उसमें हम चार टाइप पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे yeast, then yeast like fungi, then moulds के बारे में बात करेंगे, और लास्ट में देखेंगे हम चौथा पॉइंट है हमारा Dimorphic Fungi. ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Yeast के बारे में। तो जो ये Yeast है ना वो कैसी होते हैं, it grow as a round to oval cells. देखिए इस तरह से या तो फिर राउंड सेल्स होते हैं या फिर ओवल शेप के सेल्स होते हैं। ओके, Yeast में it reproduce by asexual process called budding. वो क्या करते हैं, बडिंग के थ्रू रिप्रोडक-, रिप्रोडक्शन करते हैं। मतलब कि देखिए जो हमारी बॉडी में इस तरह से मान लीजिए ये ओवल टाइप का Yeast है, तो उसमें क्या होता है, बडिंग होता है, और बडिंग होने से इस तरह से हो जाता है। देखिए ना इस तरह के शेप का ये मेन मदर सेल है, मतलब कि पेरेंटल सेल है, और ये उसकी बडिंग है। देखिए ये वाला पॉइंट। तो इस तरह से ये क्या होता है, रिप्रोड्यूस करता है और न्यू प्रोजनी प्रोड्यूस करता है। अब जो ये बडिंग हुआ है, ये जो बर्ड है वो क्या करती है, ये यहाँ पे न्यूट्रिशन लेती है, ओके, मदर सेल से, और वहाँ से न्यूट्रिशन लेने के बाद बड़ी हो जाती है। ओके, और फिर जो अपना पेरेंटल सेल है उससे सेपरेट हो जाती है और अलग Yeast का फॉर्मेशन करती है। ओके, तो ये जो इसका एग्जाम्पल क्या है, क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मस। तो क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मस है वो Yeast टाइप की फंजाई है। देखिए ये सब नाम आपको अभी याद ना रहा है तो कोई बात नहीं, हम इसको जब सेपरेटली पढ़ेंगे ना तब आपको ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल है ना वो अच्छी तरह से याद हो जाएंगे। ठीक है, ये हो गया Yeast के बारे में। सेकंड है हमारा Yeast like Fungi, मतलब कि ये तो ये पूरी की पूरी Yeast जैसी ही होती है, मतलब कि Yeast ही होती है, यहाँ पे Yeast जैसी हमें लगती है। उसमें क्या होता है, after the budding bud remain attach to mother cell. देखिए Yeast में क्या होता था, बर्ड है वो क्या करती है, सेपरेट हो जाती है मदर सेल से, लेकिन यहाँ पे क्या रहती है, remain attach to the mother cell after budding.
और क्या फॉर्म करती है, सूडो हाइफी का प्रोडक्शन करती है। देखिए यहाँ से अब सेपरेट हो जाने के बाद क्या होता है, दोनों ही डिफरेंट Yeast की तरह क्या करती है, एक्ट करती है, लेकिन Yeast like Fungi में क्या सूडो हाइफी प्रोड्यूस करती है। देखिए ना ये सारी की सारी, देखिए ये मदर सेल मान लीजिए, ये सारी की सारी बडिंग है, इसकी ये बडिंग हो गई, ये सेपरेट नहीं होती। क्या नहीं होती, सेपरेट नहीं होती, और इस तरह का स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करती है जिसे हम कहते हैं सूडो हाइफी। तो देखिए सूडो हाइफी और हाइफी, ट्रू हाइफी, ओके, इसे सूडो हाइफी क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये हाइफी की तरह दिखती है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, तो डिफरेंस ये है कि जो ये सूडो हाइफी है ना, उसमें क्या होता है, at the septa constriction present होती है। देखिए ना, कंस्ट्रिक्शन का मतलब इस तरह से खांच, ओके, तो ये जो पार्ट है उसे कंस्ट्रिक्शन कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे प्रेजेंट है, यहाँ पे प्रेजेंट है, ये सूडो हाइफी में ही होती है लेकिन हाइफी में नहीं होती, ये मोल्ड में देखेंगे। ओके, कैसे नहीं होती, तो देखिए ये हो गया उसका डिफरेंस, सूडो हाइफी और हाइफी का डिफरेंस। तो ये जो Yeast like Fungi उसके बारे में इतना ही लिखना है, और एग्जाम्पल है उसका कैंडिडा। ओके, कैंडिडा स्पीसीज की जो फंजाई है वो हमारी Yeast like Fungi है, ठीक है। Then third point है हमारा mould. Mould is grow as a long branching filament. ये किस तरह से ग्रो करती है, लॉन्ग ब्रांचिंग फिलामेंट। देखिए ऊपर की दोनों है वो राउंड और ओवल शेप सेल्स की होती है, लेकिन ये क्या करती है, grow as a long branching filament, उसे हम कहते हैं हाइफी। देखिए इस तरह से लॉन्ग ब्रांचिंग फिलामेंट हो गया ना, इसे हम कहते हैं हाइफी। हाइफी दो तरह की होती है, सेप्टेट और नॉन सेप्टेट। सेप्टेट का मतलब क्या हुआ कि जो हाइफी है वो क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में। देखिए मान लीजिए ये हाइफी है, तो देखिए ये क्या है, उसके सेप्टा है। ओके, तो ये सेप्टा क्या करती है, जो पूरी की पूरी हाइफी है उसे डिवाइड करती है ना डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में। तो अगर इस तरह से डिवाइड करती होगी हमारी हाइफी तो उसे हम कहते हैं सेप्टेट, और अगर उस तरह के सेप्टा नहीं होंगे हमारा ट्रांसवर्स सेप्टा तो उसे हम कह देंगे कह देंगे नॉन सेप्टेट। देखिए आप डिफरेंस देखिए, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन है सूडो हाइफी में, हाइफी में कंस्ट्रक्शन नहीं दिख रहा है ना आपको, तो यही दोनों में डिफरेंस है हाइफी और सूडो हाइफी में। फिर ये हाइफी है, it grows continuously and form a branching tangled mass of growth. Okay, वो क्या करती है, ब्रांचिंग टेंगल्ड मास का ग्रोथ करती है, जिसे हम कहते हैं माइसिलियम। देखिए डायग्राम से ये सिंगल हाइफी हो गए, लेकिन यहाँ पे देखिए टेंगल मास का, देखिए ये हो गया एक हाइफी, ये एक है, ये है, इस तरह से पूरा का पूरा मास यहाँ पे बहुत सारे हाइफी प्रोड्यूस हो जाते हैं और इस तरह के एक टेंगल मास का फॉर्मेशन करती है जिसे हम कहते हैं माइसिलियम। ओके, और माइसिलियम के दो टाइप्स है, एक है वेजिटेटिव और एक है एरियल। मतलब कि अगर आपने किसी फंजाई को, जो ये माइसिलियम है दो तरह के होते हैं ना, वेजिटेटिव एरियल, अगर कल्चर मीडिया में आप उसे ग्रो करेंगे ना तो कुछ हाइफी ऐसी होगी वो it project above the surface of culture medium, मतलब कि इसका जो ग्रोथ है ना इस माइसेलियम एरियल का, वो क्या होता है, कल्चर मीडियम की जो सरफेस है ना उसके ऊपर होता है। जबकि अगर ऑन the surface हुआ, मतलब कि सरफेस को टच कर करते हुए उसका ग्रोथ होता है तो वेजिटेटिव है, लेकिन अगर उस सरफेस के जो ऊपर की तरफ ग्रोथ हुआ ना तो उसे हम कहते हैं एरियल। ओके, अब जो मोल्ड है उसका रिप्रोडक्शन कैसे होता है, it reproduce by formation of sexual and asexual spore, मतलब कि दोनों तरह के स्पोर का फॉर्मेशन करती है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल। एग्जाम्पल है हमारा राइजोपस, म्यूकर, ये तो आपको पता ही होगा, ये दोनों नाम तो आपने ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे, और ठीक है, राइजोपस और म्यूकर। ये हो गई हमारी तीसरी मोल्ड के बारे में। नेक्स्ट वन, ये देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, Dimorphic Fungi आपको टू मार्कर में पूछ सकते हैं। Dimorphic Fungi क्या है, मतलब कि ऐसी फंजाई जो 25 डिग्री सेल्सियस पे मोल्ड के फॉर्म में होती है, लेकिन अगर 37 डिग्री सेल्सियस मतलब कि ह्यूमन बॉडी में अगर पाई जाए तो वो Yeast फॉर्म में होती है। मतलब कि टेम्परेचर के हिसाब से अपना फॉर्म चेंज करती है। 25 पे क्या मोल्ड मतलब कि हाइफल फॉर्म में होती है, जबकि 37 डिग्री सेल्सियस में Yeast फॉर्म में होती है। ऐसी फंजाई को हम कहते हैं Dimorphic Fungi, मतलब कि दो तरह की मॉर्फोलॉजी होती है। ठीक है, उसके एग्जाम्पल है हमारे हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम और ब्लास्टोमाइसिस डर्मेटिटाइडिस। ठीक है, एग्जाम्पल मैं फिर से कहता दूँ, एग्जाम्पल रटना मत, आप बाद में जब पूरी की पूरी फंजाई की Microbiology पढ़ेंगे ना तब आपको सारे के सारे नाम ऐसे ही याद रह जाएंगे। ओके, ठीक है, ये हो गया हमारा Morphological Classification. चार टाइप है, Yeast, Yeast like, मोल्ड और Dimorphic Fungi. नेक्स्ट है हमारा Taxonomical Classification, ये बेस्ड है सेक्सुअल स्पोर प्रोडक्शन के ऊपर। ठीक है, मतलब कि किस तरह से सेक्सुअल स्पोर का प्रोड्यूस करते हैं उसके उसके आधार पे, उसके आधार पे यहाँ पे टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन बनाया गया है। उसके चार टाइप है, Phylum Zygomycota, Phylum Ascomycota, Basidiomycota और ड्यूट्रोमाइकोटा। सबसे पहले हम देखते हैं Phylum Zygomycota. Zygomycota में क्या, माइकोटा में क्या होता है, जो सेक्सुअल स्पोर्स है वो कैसे होते हैं, जाइगोस्पोर होते हैं, मतलब कि इट प्रोड्यूस दी जाइगोस्पोर और एसेप्टेड हाइफी का फॉर्मेशन करते हैं। ओके, एक तो देखिए अगर जाइगोस्पोर का प्रोडक्शन करेंगे तो जाइगोमाइटो को माइकोटा कहेंगे ना, और उसमें जो हाइफी होती है वो कैसी होती है, एसेप्टेड होती है। एग्जाम्पल देख लीजिए, राइजोपस और म्यूकर, यही हो गए मोल्ड वाले। ठीक है, नेक्स्ट हमारा Phylum Ascomycota. एस्कोमाइटो माइकोटा में कैसा होंगे, एस्कोस्पोर्स। जाइगोमाइकोटा में जाइगोस्पोर, तो एस्कोमाइकोटा में एस्कोस्पोर्स होंगे। और यहाँ पे एसेप्टेड तो याद रखना नीचे सेप्टेड होती है, किसमें, एस्कोमाइकोटा में।
ए से आप एस्परजिलस याद कर सकते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल हो गया। Third one is the phylum Basidiomycota. Basidiomycota तो बेसिडियोस्पोर्स प्रेजेंट होंगे, एग्जाम्पल क्रिप्टोकोकस, ठीक है। फिर है last one is the phylum Deuteromycota, इसे हम कहते हैं फंजाई इम्परफेक्टी। देखिए ये मेडिकल इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो इसका जो सेक्सुअल स्टेट है ना इज आइदर एब्सेंट और अनडिफाइंड येट, मतलब कि अभी तक हमें पता नहीं चला है कि सेक्सुअल स्टेट कैसा होता है, मतलब कि उसमें कौन से स्पोर्स होते हैं वो अभी हमें पता नहीं है, इसलिए इसे कहते हैं Phylum Deuteromycota या फिर फंजाई इम्परफेक्टी। तो this is the all about of classification of fungi. Next video में हम देखने वाला है जनरल लैबडी, मतलब कि आपको फंजाई पूछी गई तो आपको जनरली कौन कौन से पॉइंट आपको लिखने ही लिखने हैं वो हम पढ़ेंगे जनरल लैबडी में। Okay, thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.